साथियों नमस्कार। इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं bsc second year यानी बीएससी द्वितीय वर्ष के जो केमिस्ट्री यानी आपका जो रसायन शास्त्र है उसका सेकंड पेपर, या फिर उसी को हम लोग माइनर या उसी को इलेक्टिव कहते हैं, उसकी यूनिट फर्स्ट का जो टॉपिक है जो कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। टॉपिक का जो दिखाई स्क्रीन पर दे रहा है उसका नाम है ancient Indian chemist and their works Nagarjuna. उसके बाद आगे चले तो Vagbhata, Govindacharya, Yashodhara, Ramchandra, Somadeva etcetera, यानी प्राचीन भारत के रसायन एवं उनकी कृतियां, नागार्जुन, वाग्भट्ट, गोविंदाचार्य, यशोधर, रामचंद्र, सोमदेव आदि। तो साथियों यूनिट फर्स्ट के फर्स्ट टॉपिक को हम पढ़ने वाले हैं। बीएससी द्वितीय वर्ष का यह टॉपिक है और ये आपके नई शिक्षा नीति के अनुसार जो सिलेबस डिजाइन किया गया है उसकी फर्स्ट यूनिट का पहला टॉपिक है। तो इसमें हम बात करेंगे प्राचीन भारत के रसायनज्ञ एवं उनकी कृतियां, यानी ancient Indian chemist and their work. जो भी हमने ऊपर नाम देखे पुराने जो साइंटिस्ट थे, एंसेंट यानी प्राचीन भारत के साइंटिस्ट थे, उनके वन बाय वन उनमें क्या-क्या काम किए और उनके लाइफ हिस्ट्री के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर जानेंगे। तो लास्ट तक आप मेरे साथ जुड़े रहिएगा और हम बात करेंगे वन बाय वन टॉपिक्स की। तो साथियों हम लोग चलते हैं अब वन बाय वन टॉपिक्स की तरफ और आज़ाद हम लोग यहाँ पर सबसे पहले नागार्जुन के बारे में बात करते हैं। तो नागार्जुन को जो पिक्चर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा, नागार्जुन कौन थे तो आप अच्छे से जानते हो कि नागार्जुन भारत के महान रसायनज्ञ, प्राचीन रसायन में नागार्जुन का उल्लेख किए बिना अधूरा है। एक प्रकार से प्राचीन भारत रसायन तथा नागार्जुन एक दूसरे के पर्यायवाची हो गए हैं तथा इनकी जन्मतिथि एवं जन्म, जन्म स्थान विषय से अलग-अलग मत है। एक मत के अनुसार इनका जन्म द्वितीय शताब्दी में हुआ था, यानी आप इसको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। यदि आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो हिंदी में आप उसको पढ़ सकते हैं और इंग्लिश मीडियम के हैं तो वीडियो को रोककर इसको आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि हम लोग सिर्फ यहाँ पर इंग्लिश सॉरी हिंदी लैंग्वेज का ही प्रोनाउंसिएशन कर रहे हैं, इंग्लिश लैंग्वेज को प्रोनाउंस नहीं कर रहे हैं। नागार्जुन ने रसायन शास्त्र और धातु विज्ञान पर बहुत शोध कार्य किए। एक मत के अनुसार नागार्जुन का जन्म गुजरात राज्य के सोमनाथ के निकट देह दुर्ग के एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। जन्म के समय ज्योतिषियों ने नागार्जुन की अल्पायु बताया था तथा मृत्यु के बचने के लिए नालंदा जाने की सलाह दी थी। इसके पश्चात वो नालंदा जाकर उन्होंने अध्ययन के साथ साथ अध्यापन का कार्य भी किया। तो Nagarjuna did not lot research work on chemistry and the metallurgy. यदि हम कहें तो नागार्जुन एक भारतीय धातुविज्ञ और कर्मी क्रीम केयर थे, यानी ग्यारहवीं शताब्दी में अल बिरूनी द्वारा दर्ज किंवदंती कहती, मतलब जो कहानियां जो मुंह से कही जाती है, वह सौ साल पहले यानी दसवीं शताब्दी की शुरुआत में मध्य प्रदेश के उज्जैन में रहते थे। किसके अनुसार? ग्यारहवीं शताब्दी के अल बिरूनी के द्वारा जो कहानियां दर्ज है उनके अनुसार उन्होंने देश में अकाल पड़ जाने पर धातुओं से सस्ता सोना बनाने की विधि को खोजा था तथा अनुसंधान किया था और सफल होकर अकाल का संकट भी उन्होंने दूर किया था।
वैदिक काल की तथा वैदिक काल के बाद तथा वैज्ञानिक परंपराओं में धातुओं के निष्कर्षण की तथा नागार्जुन उनके उपयोग की सम्यक जानकारी प्राप्त होती थी। तंत्र युग के आते आते विभिन्न रसायनज्ञों का अध्ययन किया जाने लगा। पारद यानी कि मरकरी जिसे कहते हैं और गंधक यानी कि सल्फर में प्राय सभी रुचि परिलक्षित होती थी, किंतु नागार्जुन ने पारद पर जितना शोध किया वह अद्वितीय, मतलब कि उन्होंने मरकरी के ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च किया। किसने? नागार्जुन ने। नागार्जुन ने रसायन शास्त्र और धातु विज्ञान पर बहुत शोध कार्य किए। रसायन शास्त्र पर इन्होंने कई पुस्तकों की रचना की, जिनमें रसरत्नाकर और रसेंद्र मंगल बहुत प्रसिद्ध हैं। इन्होंने अपनी चिकित्सकीय सूझबूझ से अनेक असाध्य रोगों की औषधियाँ तैयार की थी। चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में इनके प्रसिद्ध पुस्तक कशपुंड तंत्र, आरोग्य मंजरी, योगसार और योगाष्टक फेमस बुक है इनकी। तो Nagarjuna did the lot research work of chemistry and metallurgy. आगे चलते हैं। बौद्धों के महायान संप्रदाय के प्रवर्तक नागार्जुन थे। क्या यही नागार्जुन रसायनज्ञ थे? इस पर मतभेद हो सकते हैं, किंतु प्रवर्तक नागार्जुन द्वारा ही रस रत्नाकर ग्रंथ की रचना की गई, ऐसा विद्वानों का मत है। रसेंद्र मंगल की रचना भी उसी काल में हुई थी। नागार्जुन एक महान सिद्ध पुरुष थे तथा श्री शैलम आंध्र प्रदेश के रहने वाले थे। यानी एक मत ये भी है कि कहाँ के रहने वाले थे, वो आंध्र प्रदेश के। एक मत है कि गुजरात के थे, एक मत है कि मध्य प्रदेश के थे और एक मत है कि वह आंध्र प्रदेश के थे। नागार्जुन द्वारा लिखी गई पुस्तकों में रस रत्नाकर दो रूपों में उपलब्ध है। ऐसा विश्वास किया जाता है कि इसी के नाम से बौद्ध रसायन, बौद्ध रसायनज्ञ ने इस पुस्तक का पुनर्अवलोकन किया। यह पुस्तक अपने में रसायन की तात्कालिक अथः ज्ञान समेटे हुए हैं। नागार्जुन के रस रत्नाकर में अयस्क सिनबार से पारद को प्राप्त करने की डिस्टिलेशन प्रोसेस के बारे में बताया गया है। नागार्जुन के रस रत्नाकर में रजत के धातु कर्म का वर्णन को विस्मयकारी है। रस रत्नाकर में वनस्पतियों से कई प्रकार के एसिड और बेस प्राप्त करने की विधियों का वर्णन किया गया है। तो the book Rasa Ratnakar written by Nagarjuna is available in the two forms. तो साथियों, यदि आप इंग्लिश मीडियम के तो इस वीडियो को रोककर आप इंग्लिश में इसको रीड कर सकते हैं। मरे हुए या बंधे हुए पारे को का लक्षण नागार्जुन ने इस प्रकार बताया कि आर्द्रत्वता यानी ह्यूमिडिटी, घनत्व यानी कि डेंसिटी, चपलता यानी एगिलिटी, गुरुत्व यानी ग्रेविटी, चमक यानी ब्राइटनेस, ये पारे के विशेष गुण होते हैं। जिस पारे में ये गुण न हो वह बद्ध पारा कहलाता है। कौन सा पारा? बद्ध पारा कहलाता है, बाउंडेड मरकरी कहता है। जब पारे में चपलता तथा घनत्व चली जाए तो वह कई रंगों को देखने लगा तथा ऐसा मूर्छित पारा होता है जिसमें उगते सूरज जैसी लालिमा हो, तेज हो, भारीपन हो तथा गर्म किए जाने पर उड़ न जाए, अर्थात नॉन वेपराइज हो यानी अर्थात अवाष्पशील हो, उसे खोट बाट पारा कहते हैं। तो उन्होंने मरकरी के बारे में इतनी सारी रिसर्च की, किन्ने? नागार्जुन ने। आगे चलते हैं। नागार्जुन नाम के एक बौद्ध रसायनज्ञ और दर्शन शास्त्री भी हुए हैं। इनका जन्म भी हमने कहा कि दक्षिण भारत के नागार्जुन कोंडा नामक स्थान पर हुआ है। आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद से लगभग 150 किलोमीटर दूर कृष्णा नदी पर नागार्जुन सागर बांध बनाया गया है। इस बांध से निर्मित नागार्जुन सागर झील दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कही जाती है। नागार्जुन बांध बनाते समय हुई खुदाई में नागार्जुन कोंडा में तीसरी शताब्दी के बौद्ध या कभी बौद्ध विहार हुआ करते थे, एक विश्वविद्यालय के रूप में खोज हुई थी। तो यदि आप इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी तो इस वीडियो को रोककर यहाँ पर इस इंग्लिश में जो बताया गया है उसको आप नोट डाउन कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। नागार्जुन सागर परियोजना के द्वारा नागार्जुन कोंडा में मिले अवशेष को झील के मध्य में स्थित द्वीप पर पुनर्स्थापित कर दिया गया। झील के मध्य में स्थित नागार्जुन कोंडा और यहाँ पर बनाया गया संग्रहालय एक दर्शनीय स्थल है। नागार्जुन सागर से लगभग 200 किलोमीटर दूर श्रीशैल पर्वत पर बसा श्रीशैलम तीर्थ स्थल है। भारत में 12 ज्योतिर्लिंग है, इनमें से श्रीशैलम भी एक है। शिवाजी के शिव जी के स्वरूप का यहाँ मल्लिकार्जुन स्वामी के नाम से जाना जाता है। साथ ही यहाँ पर एक शक्तिपीठ भी है जहाँ देवी भ्रमरंबा की उपासना की जाती है। यह भारत की एकमात्र तीर्थ स्थल है जहाँ ज्योतिर्लिंगों और शक्तिपीठों में एक स्थान है। पास में कृष्णा नदी है जो जंगलों में पहाड़ों के बीच से होकर निकलती है। नागार्जुन कोंडा और श्रीशैलम को कृष्णा नदी के साथ साथ नागार्जुन एक सूत में पिरोते हैं। नागार्जुन कोंडा में रसायन शास्त्री नागार्जुन ने पारे और गंधक पर 12 वर्षों तक शोध किया था। कितने वर्षों तक साथियों? सल्फर और मरकरी के ऊपर उन्होंने 12 वर्षों तक यहाँ पर उन्होंने रिसर्च की थी। कहाँ पर? नागार्जुन कोंडा में। भारतीय दर्शन में पारे को शिव तत्व तथा गंधक को पार्वती तत्व माना गया है। यानी यदि हम कहें तो भारतीय शास्त्रों की बात करें, भारतीय दर्शन की बात करें तो वहाँ पर मरकरी को तो शिव माना गया है और पार्वती को यानी सल्फर को पार्वती माना गया है। श्रीशैलम में आज भी इन दो तत्वों की पूजा के लिए देश के कोने-कोने से श्रद्धालु आते हैं। आपने सुना होगा पारद शिवलिंग शब्द, वो किससे बनता है? तो पारे से बनाया जाता है।
तो ये डिटेल इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थियों के लिए जो कि स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, आप नोट डाउन कर सकते हैं साथियों, वीडियो को रोक कर। आगे चलते हैं, हम बात करते हैं वाग्भट की। भारत के महान रसायनज्ञ वाग्भट भारत के महान रसायनज्ञ, प्राचीन भारतीय चिकित्सा विज्ञान अथवा आयुर्वेदिक चिकित्सा जगत में महान आचार्य आत्रेय सुश्रुत और वाग्भट व्रतत्रय के नाम से विख्यात थे। इनके ग्रंथ आज भी आयुर्वेद के छात्रों को पढ़ाए जाते हैं। अर्वचीन काल में यूरोपियन चिकित्सकी गेल के समान ही वाग्भट का प्राचीन भारत के चिकित्सक जगत में सम्मान और महत्व था। उन्होंने प्रसिद्ध ग्रंथ अष्टांग संग्रह तथा अष्टांग हृदयम की रचना की थी। तो ये बात हुई किसकी? In ancient Indian medicinal science in Ayurveda the great Acharya Atreya Sushruta and Vagbhata. Charak तथा सुश्रुत जिनको आज के नामांकन की पद्धति क्रमशः फिजिशियन एवं सर्जन कहा गया है, में बाद में रसायन शास्त्र तथा चिकित्सा विज्ञान में सबसे बड़ा नाम वाग्भट्ट का आता है। यानी सबसे बड़ा नाम यदि चिकित्सा जगत में किसका आता है? चरक और सुश्रुत। उसके बाद में किसका नाम आता है? तो वाग्भट का नाम आता है। अष्टांग हृदय तथा अष्टांग संग्रह ग्रंथ वाग्भट्ट की प्रमुख रचनाएं हैं, जिन्होंने रस रत्न समुच्चय भी इन्हीं की कृति है। तो यदि हम कहें तो वाग्भट बड़े फेमस केमिस्ट हुआ करते थे, रसायनज्ञ हुआ करते थे। वाग्भट्ट का जन्म सिंधु नदी के तटवर्ती किसी जनपद में हुआ था। उनके माता पिता सिन्हगुप्त वैदिक ब्राह्मण थे। उनके अध्यापक अवलोकित बौद्ध थे। उनको जीवन में बौद्ध धर्म का प्रभाव था। वाग्भट ने आयुर्वेद के दो महत्वपूर्ण ग्रंथों अष्टांग संग्रह और अष्टांग हृदया संहिता की रचना की। उनके ये ग्रंथ आज भी बड़े उपयोगी और वेद लोक आज भी उनके सम्मान करते हैं। यानी वैदिक जो लोग हैं उनके आज भी बड़ा सम्मान करते हैं इन ग्रंथों का। ये दोनों ग्रंथ प्राचीन काल में दो प्रमुख चिकित्सा पद्धतियों के आधार थे। वाग्भट ने अपने ऊपर बौद्ध धर्म के प्रभाव के कारण अपने ग्रंथ अष्टांग हृदया को बौद्ध प्रार्थना से प्रारंभ किया था। वाग्भट ने अपने ग्रंथ अष्टांग हृदय में चिकित्सा विज्ञान के साथ साथ रासायनिक प्रक्रियाओं का वर्णन भी किया था। बौद्ध धर्मावलंबी वाग्भट्ट का रस रचना काल यानी 500 से 250 ईस्वी का माना गया है। कुछ लेखक वाग्भट को सातवीं सदी का भी मानते हैं, किंतु यह काल उतना विश्वसनीय नहीं है। वाग्भट ने सुश्रुत द्वारा शल्य चिकित्सा के क्षेत्र में कई कार्य कार्यों को और अधिक विस्तार से किया। वन औषधि के साथ ही वाग्भट ने कुछ खनिजों तथा लवणों के महत्व को स्थापित भी किया। बाह्य शरीर का उपयोग के लिए यानी फॉर एक्सटर्नल यूज ओनली उन्होंने नीला थोथा, लाल ochre in road ochres, iron sulphate, real lagar, ointment आदि के उपयोग को समझाया था। आप सोच सकते हैं कि सातवीं ईसा पूर्व ही भी इन केमिकल्स का यूज़ किया जाता था। तो आर्यभट्ट ने कॉपर सल्फेट या नीला थोथा का इस्तेमाल चालू कर दिया था।
अगला नाम आता है सोमदेव। भारत के महान रसायनज्ञ कौन? सोमदेव। सोमदेव का काल तेरहवीं सदी का माना जाता है। उनके द्वारा रचित ग्रंथ रसेंद्र चूड़ामणि में उन्होंने स्पष्ट किया है कि नागार्जुन उनके प्रेरक स्तोत्र है। उनके द्वारा निम्न प्रमुख जानकारियां दी गई। उन्होंने दर्शाया कि मारण किया गया लोह रजत के साथ मिश्र धातु नहीं बना सकता है। एक प्रकार से यह मारण लोह लोह की पहचान है, यानी डेड आयरन की पहचान है। यानी डेड आयरन क्या कर सकता है? अलोय का फॉर्मेशन नहीं कर सकता है। स्टिबनाइट अयस्क और स्टिबनी प्राप्त करना, यानी नीलांजन यानी स्ट्रीनाइट को डलवा लोहा के साथ कई बार तीव्र गर्म करने पर उच्च कोटि का एंटीमनी प्राप्त होता है। मृत या ऑक्सीकृत धातु के अपचयन को उत्थापन कहते हैं, उत्थापन कहते हैं। सीसा को रासायनिक रूप से इस प्रकार से तब तक उपचारित करते हैं जब तक कि अवशेष का भार स्थिर हो जाए। इसे चपला कहते हैं। आजकल इसे खर्पण विधि, जिसमें अर्जेंटेड फेरस लेड से सिल्वर के निष्कर्षण की विधि है, उसमें उपयोग की जाती है और सोमदेव ने इस विधि को प्रचलित किया था और ये विधि bsc second year के पाठ्यक्रम में भी शामिल की गई है। टीन से भी इस प्रकार की चपला प्राप्त की जा सकती है। सोमदेव ने रसायन प्रयोगशाला स्थापित करने में निपुण थे। उनकी प्रयोगशाला में उन्होंने ऊर्ध्वपातन यंत्र यानी सब्लिमेशन इंस्ट्रूमेंट तथा कोष्ठी यंत्र का प्रयोग किया था। उनकी प्रयोगशाला में डोला यंत्र, संवेदनी यंत्र आदि स्थापित किए गए थे। तो इसके आगे चलते हम सोमदेव के बाद में गोविंदाचार्य की तरफ। भारत के महान रसायनज्ञ गोविंदाचार्य गुजराती ब्राह्मण थे। गोविंदाचार्य ने अपने परिचय रससार ग्रंथ के अंतिम कुछ श्लोकों में दिया था। तेरहवीं सदी से जाने जान पड़ते हैं। रस रससार ग्रंथ पर बौद्ध दर्शन का प्रभाव देखने को मिलता है। इससे सिद्ध होता है कि आप बौद्ध धर्म के अवलंबी थे। धातु कर्म विद्या जो भारत के तुलना में अन्य बौद्ध देशों में थी, उसका वर्णन रससार में मिलता है। रससार में 26 पटल है, जिनको दूसरे पटल में द्रव्य संग्रही धारक अधिकार बताया गया है। यह बताया गया कि एक रसायन प्रयोगशाला का निर्माण कैसे किया जाना चाहिए तथा उनमें कौन सी सामग्री अनिवार्य रूप से होनी चाहिए, इसका संक्षिप्त वर्णन मिलता है। प्रयोगशाला में आचार्य, सहायक एवं अन्य कर्मी होना चाहिए, laboratory professor, assistant and other staff होना चाहिए। जंतुओं की चर्बी और रक्त ये भी होना चाहिए। आठ धातु, अम्ल क्षार तथा लवण भी प्रयोगशाला के अंदर होना चाहिए। सभी प्रमुख महारस, उपरस तथा सामान्य रस भी होना चाहिए। विविध पात्र, भांड उपकरण होना चाहिए। विविध यंत्र जिनकी भट्टियां शामिल की गई है। मूषा नलियां भी शामिल होना चाहिए और तुला यानी कि लिबा भी उसके अंदर शामिल होना चाहिए। यशोधर भारत के महान रसायनज्ञ आचार्य प्रफुल्ल चंद्र राय के अनुसार यशोधर तेरहवीं शताब्दी में हुए थे। इनका एक ग्रंथ रस प्रकाश सुधाकर अभी हाल ही में 1967 में प्रकाशित हुआ था। यशोधर सौराष्ट्र के जूनागढ़ के निवासी थे। गौड़ ब्राह्मण जाति के यशोधर के पिता का नाम पद्मनाभ था। इनके द्वारा रचित ग्रंथ रस प्रकाश सुधाकर तेरह अध्याय वाला ग्रंथ था। इस ग्रंथ में कुछ यशोधर द्वारा लिखित है।
आगे चलते हैं। उनमें से अधिकांश उन्होंने अपना अनुभव, प्रयोग एवं अवलोकन है। ग्रंथ में पूर्ववर्ती रसाचार्यों के कई कहीं भी उल्लेख नहीं होने के कारण ऐसा जान पड़ता है कि यशोधर ने जो भी ज्ञान प्राप्त किया है वह अपने गुरु अथवा अध्ययन करके प्राप्त किया है। रस प्रकाश सुधाकर में भी पारे पर इनके लगभग 18 संस्करण लिखे गए, यानी मरकरी पे बहुत ज़्यादा इन्होंने रिसर्च की थी। रामचंद्र, भारत के महान रसायनज्ञ रामचंद्र, रामचंद्र का प्राचीन साहित्य में अधिक उल्लेख नहीं है, लेकिन स्पष्ट है कि उनके द्वारा रसेंद्र चिंतामणि नामक ग्रंथ की रचना हुई है। तो साथियों, ये थे हमारे भारत के प्राचीन महान रसायनज्ञ यानी केमिस्ट, जिनके डिटेल हमने आपको दी है। तो ये था bsc second year के मेजर का सेकंड पेपर, माइनर या इलेक्टिव जो पेपर है उसके फर्स्ट वीडियो। तो इसका नेक्स्ट जो वीडियो है बहुत जल्दी साथियों आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। आई होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो लेक्चर कैसा लगता है थंब दिखाकर हमें अवश्य बताएं। हम बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो तैयार करके लेकर आते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करें हो और अपने दोस्तों को इसको शेयर करना ना भूलें। तो नए वीडियो के साथ फिर आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद साथियों।